अभी हम लोग एनसीईआरटी का एक्सरसाइज नंबर 6.5 देखने वाले हैं, क्लास 12th physics का। ये सेम टू सेम मिलता जुलता है आपको एनसीईआरटी का एग्जाम्पल नंबर 6.6 class 12th physics का। एग्जाम्पल नंबर 6.6 से एकदम बिल्कुल फोटोकॉपी है, ठीक है। सेम वही सिचुएशन यहाँ पे दिया हुआ है कि एक रड है, इसको इस तरीके से घुमा रहे हैं एक सर्कुलर रिंग के अक्रॉस इस तरीके से। इसको तो इस चीज़ को लोग थ्योरी में भी लोग पढ़ाते हैं, ठीक है, हमने तो थ्योरी में भी पढ़ाया हुआ है इसको, और एग्जाम्पल में तो ये है ही, ठीक है। तो ये चीज़ दिया हुआ है ऐसे सिचुएशन में अगर इस रड के इस एंड और इस एंड के अक्रॉस अगर हमको ईएमएफ पता करना है तो उस ईएमएफ का मान होता है क्या, तो ईएमएफ बराबर होता है B omega R square by two. ऐसा 6.6 में भी करके हम लोग निकाल उकाल के भी सारा चीज़ देखे हुए थे सब कुछ। आर यहाँ पे तो ये रेडियस जैसा ये हो गया, ठीक है। एंगुलर फ्रिक्वेंसी बोला है ना, तो एंगुलर फ्रिक्वेंसी को एंगुलर वेलोसिटी ही बोलते हैं, एंगुलर वेलोसिटी को ही एंगुलर फ्रिक्वेंसी भी लोग बोलते हैं, ठीक है। तो एंगुलर वेलोसिटी यानी कि एंगुलर फ्रिक्वेंसी हमारा कितना 400 रेडियन पर सेकेंड हो गया, ठीक है, ऐसा यूनिट में ही है ये। और मैग्नेटिक फील्ड का मान यहाँ पे दिया हुआ, तो इसी फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, आराम से हमारा आ जाएगा। तो मैग्नेटिक फील्ड का मान हो गया कितना, 0.5 इंटू ओमेगा की बात करें तो 400 गुना रेडियस की बात करें तो रेडियस है हमारा क्या 1, इसका स्क्वायर और बाई क्या 2 करना है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड भी यूज़ हो गया, ओमेगा भी यूज़ हो गया, आर भी यूज़ हो गया, ठीक है। अगर आपको मन कर रहा है, उत्सुकता जाग रही है कि ये फार्मूला कहाँ से आया नहीं पता है, तो आप एग्जाम्पल 6.6 class 12 physics उसको सर्च करके उसको आराम से एग्जाम्पल का 6.6 बना लो, या एनसीईआरटी में है उसको देख लो, आपका ये जो खुजली है वो भी ख़त्म हो जाएगा, सॉरी <laughs> ठीक है। तब ये इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से इसका तो ये कोई मतलब है नहीं, पॉइंट उड़ाएंगे तो यहाँ पे क्या नीचे 10, ये 0, ये 0 कैंसिल हो गया, और क्या आते हैं इससे ये कट जाएगा तो ये 20 और 20 पंचे क्या 100, इतना वोल्ट हमारा क्या आंसर हो जाएगा। 100 वोल्ट का वोल्टेज इस और इस के अक्रॉस वहाँ पे डेवलप होगा, ठीक है। V O minus V Q करेंगे तो उतना इसके अक्रॉस ई एम एफ इतना डेवलप होगा। ये मेरा क्या हो गया आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं समझ में आया, कोई दिक्कत हो तो फिर भी कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। एग्जाम्पल 6.6 देखोगे ना आप तो आपका और अच्छा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो कमेंट में बताओ हमको, अबाउट सेक्शन में हमारा नंबर भी है। Bye bye.